हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। आज हम लोग इस वीडियो में यूपीटीईटी-2018 के सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे। काफ़ी चर्चाएं चल रही हैं कि सिलेबस चेंज कर दिया गया है। तो दोस्तों आज इस खबर का पूरा विश्लेषण करेंगे, देखेंगे यूपीटीईटी का सिलेबस। इस पार्ट में प्राइमरी लेवल का सिलेबस देखेंगे, इसका सेकंड पार्ट में जो जूनियर का सिक्स टू एट्थ होता है उसका सिलेबस देखेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो यहाँ लगे रेड कलर के बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले बात यह है कि आप लोगों को सिलेबस मिलेगा कहाँ से। जो ऑफीशियल स्लैबस है UP basic edu board dot G O V dot in, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं अपना पूरा सिलेबस। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग बिल्कुल ऑफिशियल और सही सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं जो कि यूपी सरकार के द्वारा जारी किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले प्राइमरी लेवल के सिलेबस की बात करते हैं। तो इसका जो आपका पेपर होता है वो ढाई घंटे का होता है, यानी कि 150 मिनट का पेपर होता है, 150 क्वेश्चन होते हैं। इसमें आपके पांच सब्जेक्ट दिए गए हैं, पांचों से 30-30 नंबर के 30-30 क्वेश्चंस मिलेंगे। पहला है बाल विकास एवं शिक्षण विधि, दूसरा है भाषा प्रथम जिसमें हिंदी है, भाषा द्वितीय जिसमें अंग्रेजी, उर्दू या संस्कृत में से कोई एक आपको चूज़ करनी होती है। इसका चौथा पार्ट है गणित और पांचवें में है पर्यावरण अध्ययन। तो दोस्तों ये 30-30 नंबर के पांचों पार्ट हैं, 150 नंबर के और 150 क्वेश्चन होंगे आपके। अब प्रश्नों की प्रकृति और स्तर देख लेते हैं क्या है। तो दोस्तों बाल विकास का जो आपका पोर्शन आएगा वो प्रश्न 6 से 11 वर्ष की आयु के समूह के प्रासंगिक अधिगम एवं अध्यापन के शैक्षणिक मनोविज्ञान पर केंद्रित होंगे, जो कि मोस्टली आपने बीटीसी और बीएड करते समय पढ़ा होगा, उस पर आधारित क्वेश्चन होंगे 6 से 11 वर्ष तक के बच्चों पर आधारित। अब इसका सेकंड पार्ट में दिया गया कि भाषा वन जो है इसके प्रश्न अनुदेशों के माध्यम से संबंधित निपुणताओं पर होंगे। और थर्ड पॉइंट दिया गया कि भाषा दो भाषा प्रथम से अलग होगी और एक अभ्यर्थी द्वारा उपलब्ध भाषा के विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चुनाव करना होगा, जो कि आपको आवेदन पत्र के समय भरना होगा। और इसके प्रश्न आपके भाषा के तत्वों, संप्रेषण और बोल बोध क्षमताओं पर केंद्रित होंगे। और फोर्थ पॉइंट दिया गया गणित और पर्यावरण अध्ययन के प्रश्न इन विषयों की संकल्पनाओं पर समस्या समाधान करने की क्षमताओं, शिक्षण विधियों की समझ पर केंद्रित होंगे। इन विषय क्षेत्रों के प्रश्न बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की 1 से 5 तक के निर्धारित उस पाठ्यक्रम के भिन्न भिन्न खंडों के विषय में समान रूप से वितरित की जाएगी। तो दोस्तों इनका कहना यह कि आपकी 1 से 5 तक की जो उत्तर प्रदेश की प्राइमरी की बुक्स होती हैं, यदि आप लोग इन बुक्स को अच्छे से पढ़ लें तो आपका पर्यावरण और मैथ का पोर्शन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आज से ही इन बुक्स को ले लीजिए, पढ़ना प्रारंभ कर दीजिए। वैसे मैं आपके लिए इन्हीं बुक्स पर आधारित क्वेश्चंस ला रहा हूँ, जिसमें आपके हिंदी का पार्ट हो चुका है, ईवीएस के आपके 2 पार्ट हो चुके हैं पर्यावरण अध्ययन के, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं इस बुक से ढूंढ ढूंढ कर सभी एक एक क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ। जल्दी आपको मैथ के भी क्वेश्चंस मिलेंगे। इसका 5 नंबर पार्ट दिया गया पेपर 1 के लिए परीक्षा में प्रश्न कक्षा 1 से 5 तक के लिए बेसिक शिक्षा परिषद के पाठ्यक्रम में निर्धारित विषयों पर आधारित होंगे।
किंतु उनका कठिनाई का स्तर व संयोजन इंटरमीडिएट स्तर का होगा। तो दोस्तों आपका जो सिलेबस है वो एक से पाँच तक की जो प्राइमरी बेसिक शिक्षा परिषद की बुक्स हैं उन पर आधारित होगा, लेकिन इन्हें थोड़ा घुमा कर पूछा जा सकता है, लेवल इनका थोड़ा हाई हो सकता है, इससे ज़्यादा कोई परिवर्तन नहीं होगा। बस आपको एक से पाँच तक की बुक्स की अच्छे से तैयारी करनी है। चलिए अब देख लेते हैं पूरा सिलेबस क्या है एक एक करके सभी सब्जेक्ट्स का। तो सबसे पहला आपका जो आता है वो बाल विकास और शिक्षण विधियाँ। इसके अंतर्गत आपको पढ़ना है बाल विकास का अर्थ, आवश्यकताएं व क्षेत्र इसका, बाल विकास की अवस्थाएं, शारीरिक विकास, मानसिक विकास व संवेगात्मक विकास, यानी कि इसकी अवस्थाएं और इससे संबंधित शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषा विकास, अभिव्यक्ति क्षमता का विकास, सृजनात्मकता एवं सृजनात्मक क्षमता का विकास। इसके बाद है बाल विकास के आधार पर उनको प्रभावित करने वाले कारक, वंशानुक्रम व वातावरण, इनके बारे में पढ़ना है। अगला है सीखने का अर्थ व सिद्धांत। तो अधिगम यानी कि सीखने का अर्थ, इसको प्रभावित करने वाले कारक और इसकी महत्वपूर्ण विधियाँ, ये आपको पढ़नी है। इसके बाद ये महत्वपूर्ण नियम है थॉर्नडाइक के सीखने के मुख्य नियम व गौण नियम और इनका महत्व क्या है। इसके अलावा ये कुछ सिद्धांत के नाम भी आपको दे दिए गए, यही आपको पढ़ने हैं। क्या क्या है इसमें? एक तो थॉर्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, पावलक का संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, स्किनर का क्रिया प्रसूति का सिद्धांत, कोहलर का सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, पियाजे का सिद्धांत, वाइगोत्स्की का सिद्धांत, सीखने का वक्र व इसका अर्थ, सीखने के पठार। तो दोस्तों ये आपका बाल विकास का पोर्शन है जिसमें आपका अधिगम से संबंधित और इससे लगभग आपको छः से सात क्वेश्चन निश्चित मिलेंगे। ये सभी सिद्धांत से एक एक करके मैं आपके पूरे सिद्धांत और इसके जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को लेकर आ रहा हूँ आपके लिए। इसके अलावा तब तक और टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ते रहिए जो मैं लेकर आ रहा हूँ। अब इसके बाद शिक्षण विधियाँ व विधाएँ। तो इसमें आपका हो गया शिक्षण का अर्थ, उद्देश्य, संप्रेषण, शिक्षण के सिद्धांत, शिक्षण के सूत्र, शिक्षण प्रविधियाँ, नवीन विधाएँ, सूक्ष्म शिक्षण, यानी कि जो जो आपका बाल विकास का मेन मेन पोर्शन है वो पूरा आपको पढ़ना है। इसके बाद आ जाता है समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा से भी ये देखिए इतनी चीज़ें दी हुई हैं, तो इन स, इन सब चीज़ों को पढ़ना, शैक्षिक समावेशन हो गया, इसके बाद ये अपवंचित वर्ग हो गया, भाषा, धर्म, जाति, लिंग, शारीरिक दक्षता, इन सब के बारे में, समावेशन के लिए आवश्यक उपकरण, सामग्री, टीएलएम। इसके बाद अगला समावेशी बच्चों का अधिगम जांचने हेतु आवश्यक टूल्स, विशेष शिक्षण विधियां, समावेशी के लिए निर्देशन तथा परामर्श, पर, परामर्श में सहयोग देने वाली संस्थाएं, इनके बारे में भी आपको पढ़ना है। ये जो संस्थाएं दी हुई हैं, मनोविज्ञान शाला, मंडली मनोविज्ञान केंद्र, जिला चिकित्सालय, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, पर्यवेक्षण एवं निरीक्षण तंत्र, समुदाय एवं विद्यालय, सरकारी व गैर सरकारी संस्थान। अब इसके बाद अगला पार्ट आ जाता है अधिगम व अध्यापन। इसमें आपको पढ़ना है कि अधिगम व अध्यापन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, और क्या क्या इनके प्रेरणा हो गया, अधिगम हो गया, अधिगम में योगदान देने वाले कारक हो गए आपके। इसके बाद बालक से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए, समस्यागत बालक, समस्या समाधान करता, एक वैज्ञानिक अनुदेशक के अन्वेषक के रूप में बालक, ये सब चीज़ें हो गई आपकी। तो दोस्तों इतना आपका टॉपिक जो है यहाँ तक आपका बाल विकास कंप्लीट हो जाएगा। इतना आपको, इतना सब चीज़ें आपको बाल विकास में पढ़नी है। और दोस्तों एक एक करके मैं आपकी पूरी सभी चीज़ें कंप्लीट करा दे रहा हूँ। अब इसके बाद बढ़ता है भाषा वन पे, यानी कि हिंदी। तो हिंदी में आपका सबसे पहले आता है अपठित अनुच्छेद, यानी कि एक गद्यांश दिया होगा उसे आपको पढ़ना होगा। इसका दूसरा आता है हिंदी वर्णमाला। वर्णमाला मैंने आपको पूरा कंप्लीट करवा दिया है। अगला है वर्णों के मेल से मात्रिक तथा अमात्रिक शब्दों की पहचान, वाक्य संरचना, हिंदी की सभी ध्वनियों में परस्पर अंतर, यानी कि जो आपको ध्वनियों के बारे में पढ़ना है और जो आपके उच्चारण स्थान है इन सब के बारे में। हिंदी भाषा की सभी ध्वनियाँ, वर्ण, अनुस्वार, अनुनासिक तथा चंद्र बिंदु में अंतर, संयुक्ताक्षर तथा अनुनासिक ध्वनियों के प्रयोग से बने शब्द, सभी प्रकार की मात्राएं, विराम चिन्ह, अल्प विराम, पूर्ण विराम, अर्ध विराम, प्रश्नवाचक, इन सब के बारे में। इसके बाद आपके आ जाते हैं विलोम, समानार्थी, तुकांत, अतुकांत, समान ध्वनियों वाले शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, वचन, लिंग व काल, प्रत्यय, उपसर्ग, तत्सम, तद्भव, देशज शब्दों की पहचान, लोकोक्तियां, मुहावरे। इसका संधि हो गई आपकी, संधि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद अगला है वाच्य, समास, अलंकार के भेद, कवियों तथा लेखकों की पहचान। ये इतना आपको पढ़ना है जो ये आपका हिंदी से संबंधित है। इसके बाद ये कुछ आपका पैडोगॉजी का भी पोर्शन है जो आपका आएगा, उसमें आपका हो गया अधिगम अर्जन। इससे ये मान के चलिए आपके लगभग पाँच नंबर के क्वेश्चन इस टॉपिक से आ सकते हैं। अधिगम जो आपका पैडोगॉजी का पोर्शन है, इससे पाँच क्वेश्चन जो आएंगे ये आपके प्रत्येक टॉपिक में आ सकते हैं, यानी कि पांचों पार्ट में, यानी कि टोटल पच्चीस से तीस नंबर आपके आ सकते हैं सिर्फ पैडोगॉजी से। ये इस बार नया ऐड कर दिया गया, पूरा पहले नहीं किया जाता था और ना ही आज तक कभी एग्जाम में आया है, लेकिन इस बार उम्मीद है आने के चांसेज हैं। बीएड वाले भी ऐड हो गए, पेपर का लेवल बढ़ाने के लिए ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। इसका अगला है भाषा सेकंड। भाषा सेकंड में आपको सबसे पहले इंग्लिश में है अनसीन पैसेज हो गया आपका, सेंटेंस, इसके अंदर subject, predicate, kinds of sentence, part of speech हो गई आपकी पूरी, टेंस हो गए, आर्टिकल हो गए, पंक्चुएशन हो गए, वर्ड फॉर्मेशन हो गए, एक्टिव पैसिव, सिंगुलर और प्लूरल, इतनी चीज़ें आपकी आएंगी। ये है आपकी इंग्लिश से संबंधित। और पैडोगॉजी का पोर्शन भी आ सकता है, वैसे इसमें दिया नहीं गया है। ये जो पोर्शन दिया गया ये आपका उर्दू का, ये देख लीजिए आप लोग, ये उर्दू का पोर्शन आपके सामने, इसे भी देख लीजिए यदि आप लोग उर्दू से करने वाले हों, कुछ लोग जो भी हों। अब आगे बढ़ते हैं संस्कृत का। संस्कृत में भी आपका एक अनसीन पैसेज हो गया, अपठित गद्यांश हो गया। इसका ये आपके हो गए, इससे आपके शब्द रूप आ सकते हैं, अकारांत, आकारांत, अकारांत, इकारांत, उकारांत, ऋकारांत, और इसका घर, परिवार, परिवेश, पक्षियों, इनके संस्कृत में नाम, ये आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए, ये आपका दो नंबर का निश्चित है आना बिल्कुल। और दोस्तों बताइएगा कि पिपीलिका को हिंदी में क्या कहते हैं, ये आप लोगों को बताना है। इसके बाद अगला है सर्वनाम, क्रियाएं, शरीर के प्रमुख अंगों के संस्कृत में नाम, अव्यय, संधि हो गई आपकी सरल शब्दों की संधि तथा उनका विच्छेद, संख्याएं हो गई, लिंग, वचन, प्रत्याहार, स्वरों के प्रकार, व्यंजन के प्रकार, अनुस्वार, अनुनासिक। इसके अलावा स्वर, व्यंजन, विसर्ग, संधियां, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विलोम, कारक, प्रत्यय व कवियों लेखकों के नाम, यानी कि आपका साहित्य आता है एक तो संस्कृत में। साहित्य के अलावा जो मुख्य पोर्शन है संस्कृत के शब्दों के नाम, सब समास हो गए, संधि हो गई, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। ये भी मैं आपको काफ़ी करवा चुका हूँ। इसमें देखिए आपका पैडोगॉजी का पोर्शन भी दिया गया, जो हिंदी में दिया गया था वही पैडोगॉजी का पोर्शन लगभग सब में सेम होता है, बट क्वेश्चन अलग अलग घुमाकर पूछ दिए जाते हैं पैडोगॉजी में। उसमें आपको अपना दिमाग लगाना होता है और कुछ नहीं। अब अगला पोर्शन आता है गणित का। गणित में क्या क्या है? संख्याएं, संख्याओं का योग, जोड़, घटाना, गुणा, भाग, लघुत्तम, महत्तम, भिन्नों का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, दशमलव का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, एक एक नियम, प्रतिशत, लाभ हानि, साधारण ब्याज, ज्यामिति आकृतियों पर आधारित प्रश्न, धन हो गया आपका, मापन यानी कि समय के बारे में, लंबाई, चौड़ाई, माप, तौल, इनके बारे में। इसके बाद परिमाप वगैरह आ गया, परिमित हो गई आपकी त्रिभुज, आयत, वर्ग, चतुर्भुज, यही पढ़ना है। इसके अलावा कैलेंडर का एक क्वेश्चन निश्चित आएगा, आंकड़ों पर आता है एक, आयतन वाला एक क्वेश्चन, एक हो गया क्षेत्रफल से, एक हो गया रेलवे के बस व समय, रेलवे की समय सारिणी से संबंधित, और अंत में है आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण व निरूपण। इसमें भी देखिए ये क्वेश्चन पैडोगॉजी का पोर्शन दिया गया, इससे भी पाँच नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब अंत में आपका आता है पोर्शन या ये है पर्यावरण अध्ययन का। तो दोस्तों इसमें आपका देखिए साफ साफ दे दिया गया विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, पर्यावरण, यानी कि पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आपके इतने टॉपिक आते हैं, इन सभी को आपको पढ़ना है, इससे तीस क्वेश्चन आएंगे। तो क्या क्या हो गया आपका? परिवार, भोजन व स्वास्थ्य, आवास, पेड़ पौधे, जंतु, हमारा परिवेश, मेला, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्ति व व्यवसाय, जल, यातायात, संचार, खेल, खेल भावना, इसका नदियाँ, नदियाँ, पर्वत, पठार, वन, यातायात, महाद्वीप, महासागर, यानी कि आपको भारत का भूगोल, विश्व में महाद्वीप, महासागर, इनसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, इनके बारे में विशेष अध्ययन करना है। तो दोस्तों इसकी आपको कल से एक सीरीज मिलेगी जिसमें आपको जो प्राइमरी में हमारा परिवेश पुस्तक मिलती है उस पर आधारित प्रश्न मिलेंगे, एक एक करके सभी के बारे में डिस्कस करेंगे हम लोग, और प्रत्येक एक एक करके सभी क्लास की डिस्कस करेंगे। सबसे पहले प्रारंभ करेंगे हम लोग फोर्थ क्लास की हमारा परिवेश से, जिसमें पहला टॉपिक है आपका उत्तर प्रदेश के बारे में। तो उत्तर प्रदेश से ही चर्चा करना प्रारंभ करेंगे, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति, ये सब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। और अगर आप लोगों को चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अधिक से अधिक संख्या में। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या पोर्शन है ये देखिए, आगे हमारा प्रदेश, नदियाँ, पर्वत, पठार, यातायात, वन, ये चीज़ें, इसका संविधान भी आएगा। और अगला पोर्शन है शासन व्यवस्था। शासन व्यवस्था के अंतर्गत ये आपका नागरिक शास्त्र का पूरा पोर्शन होता है। इसका अगला है पर्यावरण आवश्यकता, महत्व, उपयोगिता, पर्यावरण संरक्षण, और इसकी संचालित योजनाएं, सब चीज़ें ज़रूर पढ़ लें अच्छे से। इसके बाद अंत में इसमें भी दे दिया गया है पैडॉगोजी का पोर्शन। और वैसे पैडॉगोजी से ज़्यादा नहीं आएगा, वैसे भी इन्होंने इतने अधिक टॉपिक दे दिए, इतना ज़्यादा ब्रॉड कर दिया है कि आपको पढ़ने में ज़्यादा आप समय वेस्ट नहीं करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करेंगे तभी अच्छे से अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो दोस्तों अच्छे से पढ़ाई करना प्रारंभ कर दीजिए और जो जो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ उन्हें आप लोग हंड्रेड परसेंट देकर अच्छे से पढ़ाई करिए। बिल्कुल जो जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ और आगे इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलते रहें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक एक क्वेश्चन को याद जरूर करते रहिए, क्योंकि मैं अब ऑब्जेक्टिव टाइप ना देकर आपको इस प्रकार से क्वेश्चन दे रहा हूँ कि उससे यदि घुमा कर भी कुछ पूछ दिया जाए तो वो लोग तो उस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे सकें, इसलिए ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं दे रहा हूँ। ऑब्जेक्टिव टाइप आपके लास्ट वन मंथ में पूरी एक प्रैक्टिस सेट सीरीज चलेगी, जिसमें आपको डेली एक एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराया जाएगा। और दोस्तों लाइव क्लासेस जल्दी स्टार्ट होने वाली थी, लेकिन कुछ प्रॉब्लम की वजह से स्टार्ट नहीं हो पाई। अब जैसे ही प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है तुरंत लाइव क्लास प्रारंभ की जाएगी। ये आपका प्राइमरी का सिलेबस कंप्लीट हो गया है। इसी सिलेबस के आधार पर आपको पूरी पढ़ाई करनी है आपकी। और दोस्तों आपको बता दूं कि यूपीटीईटी-2018 की प्रिपरेशन के लिए मैं डेली आपके लिए वीडियोस लाता रहता हूं। यूपीटीईटी-2018 नाम से प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में दी हुई, इसके अलावा अन्य भी वीडियोस दी हुई हैं, उनके लिंक दिए हुए, वहां से आप लोग वीडियोस देख सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और अपना भी अधिक से अधिक टाइम देकर पढ़ाई करते रहिए। और दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में अपने विचार देना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।